Hello and welcome to Unique Creators. So ये क्वेश्चन नंबर 19 है, आइए देखते हैं क्या है ये। Integers are listed from 700 to 1000। Integers हैं 700 से 1000 तक। Okay, in how many integers is the sum of the digits, right, 10। कितने ऐसे इंटीजर्स हैं इनमें सम है डिजिट्स का, जैसे 700 लिखा है तो 7 प्लस 0 प्लस 0, ठीक है, 1000 लिखा है 1 प्लस 0 प्लस 0 प्लस 0। इनमें कितनों, कितने ऐसे इंटीजर्स हैं जिनके डिजिट्स का जो सम है वो 10 होगा। तो आपको ये नहीं बोला यहाँ पे कि सात हज़ार, सात सौ से 1000 तक आप सारी, सारे वो नंबर्स लिख दो, उसके बाद उसमें ढूंढना चालू करो, बिल्कुल भी नहीं करना है ऐसा। ओके, यहाँ पे आपको बस इतना ध्यान में रखना है कि हमें वो थ्री डिजिट्स, थ्री डिजिट नंबर्स ढूंढने होंगे आफ्टर 700 जिसका सम 10 हो जाए। कैसे ढूंढेंगे उसकी ट्रिक होगी यहाँ पे। 1000 हो नहीं सकता इसलिए मैंने 3 डिजिट बोला, 4 डिजिट नहीं बोला, राइट। 700 से 999 तक देखेंगे, मीन्स एक कंडीशन क्लियर है, 3 डिजिट्स हमें लिखने हैं कोई, आप देख लो 3 डिजिट्स हमें कोई लिखने हैं यहाँ पे, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हैं, बट उन 700 से 999 के बीच में होनी चाहिए, 700 टू 999। तो हम पहली डिजिट जो लिख सकते हैं वो सिर्फ 7 8 9, इन तीनों में से सिर्फ एक हो सकती है, राइट। तो हम लिख लेते हैं पहले 7। 7 के साथ ऐसे कौन से नंबर हैं जिनका, ऐसे कौन से दो नंबर यहाँ लिख दें हम जो सम ऑफ डिजिट्स उनका 10 हो जाए, तो 2 1 लिख सकते हो आप एंड 3 0 लिख सकते हो, ठीक है, याद रखो 0 3 भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि इंटीजर्स पूछे हैं, 703 भी एक इंटीजर है, 730 भी एक इंटीजर है, 712 भी इंटीजर है, 721 भी इंटीजर है, तो 4 कॉम्बिनेशन हम 7 के साथ बना सकते हैं। देन नेक्स्ट नंबर हम लिख सकते हैं 8, और 8 के साथ कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, या तो हम 2 0 यहाँ पे कर दें, राइट, या फिर 1 1 कर सकते हैं, 0 2 भी कर सकते हैं, 2 0 कर सकते हैं तो 0 2 भी कर सकते हैं, राइट। इंटीजर है दोनों, 820 और 802 दोनों ही। तो यहाँ पे कितने 3 कॉम्बिनेशन बन गए, 802, 820 एंड 811, राइट। नेक्स्ट नंबर हम 9 ले सकते हैं यहाँ पे, सो 9 ले लें, ले लेंगे तो यहाँ पे कौन से कॉम्बिनेशन बनेंगे, 1 0 का बनेगा एंड 0 1 का बनेगा। मीन 7 के साथ 4 पॉसिबल combinations थे, 8 के साथ 3 थे, 9 के साथ 2 हैं, तो टोटल कितने हो गए, 4 plus 3 plus 2 that is 9। So very simple, D answer था 9। बहुत ईजिली आप कैलकुलेट कर सकते थे, बट अगर किसी ने ये सोच लिया कि सात हज़ार सात सौ से 1000 तक लिखने हैं नंबर्स, नहीं ढूंढ पाओगे आप, कितनी भी कोशिश कर लो, या फिर अगर ढूंढ भी लिया तो बहुत टाइम जाने वाला है और वो सही नहीं है, ठीक है। तो हमें कम टाइम में अपना आंसर निकालना होता है। सो 9 आंसर है। Thanks for watching this video. Like, share and subscribe in the case you like it. Thank you.